मेरे यूट्यूब पेज एस्ट्रो नरेश पर आपका स्वागत है। नमस्कार, मैं हूं नरेश कुमार। सबसे पहले उन दर्शकों का धन्यवाद जिन्होंने पेज को Subscribe किया है, पेज के वीडियोस को शेयर कर रहे हैं, लाइक कर रहे हैं और कमेंट बॉक्स में हमें अपनी राय भी दे रहे हैं। दोस्तों, चार ग्रहों का योग बन रहा है 31 मई को वृषभ राशि में। गुरु, शुक्र, बुध और सूर्य, ये चारों ही ग्रह जो है वो गोचर करेंगे। शुक्र की अपनी राशि है वृश्चिक, वृष, वृषभ राशि, और बुध यहां पर रहेंगे, गुरु यहां पर रहेंगे, सूर्य यहां पर रहेंगे। ये चारों ग्रह जब एक साथ रहेंगे वृषभ राशि में तो उसका आपकी राशियों के ऊपर क्या प्रभाव पड़ेगा, कैसे वो ये चारों ग्रह आपके लिए आय बढ़ाने का काम करेंगे या कारोबार में वृद्धि का काम करेंगे या सामाजिक प्रतिष्ठा बढ़ाएंगे, क्योंकि इनमें चारों ग्रह में से तीन ग्रह पॉजिटिव हैं। सूर्य ही सिर्फ एक नेगेटिव ग्रह है, लेकिन बाकी तीनों ग्रह पॉजिटिव हैं। तो इसका क्या असर आएगा आपकी कुंडलियों पर, ये आगे वीडियो में समझते हैं। दोस्तों, 31 मई से लेकर 12 जून तक वृषभ राशि में चार ग्रहों का योग बन रहा है। सूर्य, गुरु, बुध और शुक्र इसी राशि में रहेंगे। मेष राशि के जातकों के लिए ये गोचर बहुत अच्छा है, क्योंकि ये जो गोचर होगा धन भाव से होगा। धन भाव के गुरु कारक भी हैं, वहीं पर बैठ जाएंगे, और शुक्र चूंकि धन भाव के स्वामी भी हैं, वहीं पर बैठ जाएंगे। यहां पर ये धन में वृद्धि करने का काम करेंगे। कोई ऐसा धन आपको मिल सकता है इस अवधि के दौरान जो आपका नहीं है, क्योंकि यहां पर सीधी दृष्टि पड़ेगी चारों ग्रहों की अष्टम भाव पर, जो छुपे धन का भाव है। तो निश्चित तौर पर वृष, मेष राशि के जातकों के लिए ये चार ग्रहों का गोचर तेरह दिन के लिए बहुत अच्छा है। दोस्तों ग्यारह <clears throat> दोस्तों इकतीस मई को वृषभ राशि में चार ग्रहों का योग बन रहा है। सूर्य, गुरु, बुध और शुक्र, ये चारों वृषभ राशि में रहेंगे बारह जून तक। कर्क राशि के जातकों के लिए ये Chaturgrahi Yoga बहुत अच्छा है, क्योंकि ये योग ग्यारहवें भाव में बनेगा। शुक्र ग्यारहवें भाव के स्वामी हैं कर्क राशि के जातकों के लिए, वहीं पर रहेंगे। सूर्य धन भाव के स्वामी हैं, आय भाव में आ जाएंगे, ये बहुत अच्छा है। गुरु चूंकि आय भाव के कारक हैं, ये साथ में एसोसिएट हो जाएंगे, तो ये अच्छा है। ये विपुल धन योग की फॉर्मेशन करता है। ये चारों ग्रह पंचम भाव को एक्टिव करेंगे, जो कुंडली का दूसरा सबसे शुभ भाव होता है। तो निश्चित तौर पर इन तेरह दिनों में आपको आय और धन में वृद्धि होती हुई नजर आएगी। दोस्तों, 31 मई से वृषभ राशि में चार ग्रहों का योग बनेगा। सूर्य, गुरु, बुध और शुक्र, ये चारों ग्रह जो है वो वृषभ राशि में रहेंगे। और मकर राशि के जातकों के लिए ये योग बहुत अच्छा है, क्योंकि ये योग बनेगा पांचवें भाव में। पांचवें भाव में शुक्र की अपनी राशि आएगी, गुरु का गोचर वैसे ही यहां से शुभ होता है। ये दोनों शुभ ग्रह सीधा ग्यारहवें भाव को देखेंगे। इसके साथ साथ बुध भी देखेंगे। बुध चूंकि राशि के स्वामी जो है वो मित्र हैं, मकर राशि के मित्र हैं बुध जो है, तो वो भी देखेंगे। तो निश्चित तौर पर ग्यारहवां भाव जब एक्टिव होगा तो सामाजिक प्रतिष्ठा में वृद्धि करेगा, आय में वृद्धि करेगा। यदि आपकी कोई प्रमोशन पेंडिंग है तो वहां पर प्रमोशन भी आपकी हो सकती है। दोस्तों, 31 मई से वृषभ राशि में चार ग्रहों का योग बनेगा।
सूर्य, बुध, शुक्र और गुरु चारों ही वृषभ राशि में रहेंगे। ये योग बहुत अच्छा है। कन्या राशि के जातकों के लिए वृषभ राशि में चार ग्रहों का योग बनना बहुत लाभकारी है, क्योंकि ये योग बनेगा नौवें भाव में। नौवां भाव भाग्य स्थान का, भाग्य का स्थान होता है। शुक्र इसी भाव के स्वामी है और गुरु यहाँ पर अच्छे गोचर में है, बुध यहाँ पर अच्छे गोचर में रहेंगे, सूर्य यहाँ पर अच्छे गोचर में रहेंगे। चारों ग्रहों का नौवें भाव में जाना कन्या राशि के जातकों के लिए जो है वो एक तरीके से लक स्ट्राइक करने का काम करेगा, यानी कि भाग्य साथ देता हुआ यहाँ पर नजर आएगा और आपकी इस अवधि में धार्मिक यात्रा भी हो सकती है। दोस्तों 31 मई से वृषभ राशि में सूर्य, बुध, गुरु और शुक्र का चार ग्रही योग बन रहा है। Chaturgrahi Yoga जो है, ये जो बना है वृषभ राशि में दोस्तों 31 मई से वृषभ राशि में सूर्य, बुध, गुरु और शुक्र का Chaturgrahi Yoga बनेगा। ये योग जो है वो कुंभ राशि के जातकों के लिए बहुत अच्छा है। जो वृषभ राशि में Chaturgrahi Yoga जो बन रहा है ये कुंभ राशि के जातकों के लिए बहुत अच्छा है, क्योंकि ये योग बनेगा चौथे भाव में। चौथे भाव में बैठकर ये चारों ग्रह दसवें भाव को एक्टिव करेंगे। दसवां भाव आपके कर्म का भाव होता है, आपके कारोबार का भाव होता है, आपकी नौकरी का भाव होता है। तो निश्चित तौर पर जब इतने सारे ग्रहों की पॉजिटिव दृष्टि यहाँ पर रहेगी तो आपके लिए ये कारोबार के लिहाज से बहुत अच्छा हो जाएगा, नौकरी के लिहाज से बहुत अच्छा हो जाएगा, आपकी आय के लिहाज से बहुत अच्छा हो जाएगा।